नई दिल्ली की इंश्योरेंस कंपनी से पैंतीस करोड़ के मामले में खजराना पुलिस ने उत्तर प्रदेश के चार लोगों को पकड़ा है। इस मामले में सभी से पूछताछ की जा रही है। बताया जाता है कि इस मामले में बोकेम प्राइवेट पेरेंटल लिमिटेड के अफसर के यहां भी पुलिस ने दबिश दी, लेकिन वह नहीं मिला। इस मामले में पुलिस जल्द आरोपी की गिरफ्तारी कर सकती है। टी आई दिनेश वर्मा के मुताबिक पैंतीस करोड़ की धोखाधड़ी को लेकर पुलिस ने रविवार को डॉक्यूमेंट जब्त किए हैं। इस मामले में पुलिस ने अभी शमीम अहमद पुत्र जब्बर अली निवासी सरियामा उत्तर प्रदेश, रामगोपाल पुत्र सत्यप्रकाश जायसवाल निवासी टिकरी गोंडा यू पी, जितेंद्र पुत्र कोमल यादव निवासी गोंडा यू पी और अवधेंद्र पुत्र राजित राम वर्मा निवासी अंबेडकर नगर यू पी को पकड़ा है। इस मामले में पुलिस अब सभी की भूमिकाओं की जांच कर रही है।
जो पैंतीस करोड़ का जो चेक बैंक ऑफ इंडिया में लगा था, उसमें जो बोकेम पेरेंटल प्राइवेट लिमिटेड के सुनील जैन के द्वारा लगाया गया था, प्रथम दृष्टया प्रकरण पंजीबद्ध किया था और अभी वो पुलिस के सामने नहीं आए हैं, लेकिन उनके वकील के माध्यम से या उन्होंने जो जानकारी दी उसके आधार पर एक एग्रीमेंट मिला है पुलिस को, जिसमें कि जो है दस्तूर कंपनी तरफ से कोमल शाही नाम के व्यक्ति ने और अपना आपको उस कंपनी का बताते हुए एक पैंतीस करोड़ का निवेश का एग्रीमेंट किया था बोकेम पेरेंटल प्राइवेट लिमिटेड के साथ। उसके आधार पर एक चेक दिया था और उसी के चेक में जो है जो बैंक में ये ले जाकर और उसको भुनाने की जो घटना हुई थी उस पर हम लोगों ने प्रकरण पाँच सौ ग्यारह में दर्ज किया था। उसमें पुलिस ने चार जो आरोपी हैं जिनके द्वारा की अनुबंध किया गया था उनको गिरफ्तार किया, जिसमें शमीम अहमद है, अवधेंद्र वर्मा है, जितेंद्र यादव है और उसके अलावा एक और शख्स राम गोपाल जायसवाल है। ये चारों यू पी के रहने वाले हैं, गोंडा जिले के हैं और ये इसी चेक को भुना कर और उसके जो पैसा जो उनका बन रहा था शेयर उसको लेने के बहाने आए थे और उसी दौरान पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया है।